हेलो गाइज बहुत टाइम बात एक नया वीडियो आपको लिए लेकर आया हूँ मुंबई उनिवर्सिरी के कुछ अपडेट्स है इसमें चीक है गाइज आपको कोई भी अपडेट्स देने से पहले मैं आपको एक चोटा सा डिस्क्रीमर देना चाहूँगा इसे बहुत से लोग है जो यह वीडियो पूरा नहीं देखते हैं और मेरी खाल से देखिंगे भी नहीं तो आपको पहले ही कुछ डिस्क्रीमर देगेता हूँ गाइज मैं आपको जो भी अपडेट्स दूंगा इस वीडियो के लिए यूनिवर्सिटी के लिए वो गाइस मैं कही नहीं से रीट करके आपको दे रहा हूँ ओके मैं दो तीन दिन से रिसेर्च कर रहा हूँ मैं सर्च कर रहा हूँ मैं दो तीन दिन से सर्च कर रहा हूँ जो भी इंफोर्मेशन में को मिली है मैं आपको वही बता हूँगा गाइस कोई मैं कोई यूनिवर्सिटी का प्र तो मैं आपको जो भी इंफोमेशन देंगा गई जो कोई फेक नहीं होगा आपको कोई भी चीज में डाउट हो तो आप प्लीज कमेंट में पूछ सकते हैं मैं आपको इसका लिंक भेज दूँगा पूरा ट्राइब करूँगा आपको मैं इसको पुरा लिंक देदू कोई भी चीज को अगर 100% कंफर्म करना चाहते हैं तो वह आपको सिर्फ और सिर्फ युनिवर्सिटी की वेबसाइट पे ही मिलेगा यहां पे युनिवर्सिटी के जो भी अपडेट्स होते हैं वह अपने वेबसाइट पे ज़रूर पोस्ट करते हैं जब तक आप कोई भी युनिवर्सिटी के पोस्टिट अपडेट्स नहीं देखते हैं आप कोई भी चीज को 100% नहीं मानिएगा या फिर कोई भी चीज आपको निउ इसलिए नहीं होगा तो सबसे पहले मैं आपको गाइस कवर करता हूँ ATKT students के लिए so ATKT के कुछ updates ये है कि first of all जो नागपूर के लिए है उनके लिए good news ये है कि okay guys तो देखे गाइस जो नागपूर के university है okay उन्होंने बोला है कि वो ATKT के students है उनको 80,000 students को वो पास करेंगे ऐसा वो लोग ने mention किया है अभी कुछ भी documented नहीं आया है नागपूर university के website पे okay ये फिर भी एक update है okay जो कि 11 जुलाई को ही आया है so फिलाल तो अच्छा good news तो है और मॉंबर university के तो students है उसके लिए update है गाइस के जितने भी ATKT के students है उसमें कुछ percentage होगा उस percentage के सबसे वो लोग उनको पास करेंगे है okay बट्म आपको बदाते तो ये percentage जो रहता है mostly जो update है मैं आपको पहले दिखा रहता हूँ अप्डेट है क्या मुंबरी उनवर्सिटी के लिए update यह है कि students के लिए बोला गया है कि उनको grace marks से पास किया जाएगा पर जैसे मैं आपको बला ये grace marks जो होंगे वह 100% students को अगर आप करते हैं तो आपको आप इसमें दो क्राइटीरा होते है अगर आपने अपने अप्लाई नहीं किया है तो फिर बहुत धादा तो फिर doubtful है guys जैसे के for an example अगर आप November October में फेल हुए है और अगर आपने 27th feb से पहले apply नहीं किया था ये year के लिए 80-80 के लिए तो फिर आपका बहुत doubtful है जो लोग ने apply किया है वो लोग के लिए तो 100% ये update है कि उनको grace marks से pass कर दिया जाएगा उनके लिए update ये है कि उनको pass कर सकते है वो 80-80 वा लोग को बार जो लोग में appear भी नहीं कि है उनके लिए अब सब कुछ 100% confirm news नहीं आया है तो ये 80-80 के लिए है अब मैं आपको regular students के कुछ updates देता हूँ अब भी regular students में guys एक fight चल रही है UGC और गाव में और जो उनवर्सिटी के बीच में क्योंकि UGC जो है वो अभी तक 100% कुछ भी confirm नहीं बता रही है और उनका confusion अभी भी इस बात पर है कि वो final examinations के लिए allow कर रही है कि नहीं बिकॉज उनका एक recent update आएगा जो आपके उन्होंने भी बताया है कि September में वो final examinations के लिए students को students को means students को final examinations September में देना पड़ेगा okay but इसमें बहुत सहरे students है वो अल्यटी बहुत खुश नहीं है भड़क गए है इसके decision में बिकॉज जो corona virus चल रहा है COVID-19 के वजए से it is not safe के वो students भार आके exams appear करेंगे because students बहुत है okay और government इस बात का responsibility भी नहीं लेगा कि आपको virus का government इस बात के लिए कुछ रिस्पॉंसिबिलिटी भी लेगा आपके लिए है कि आपको virus होगा नहीं होगा because अगर आप exams देने आएंगे तो वो government की responsibility हो जाती है so guys फिलाल मैं आपको पहले बताते तो guys अभी तब कुछ भी confirm नहीं आया है especially Mumbai University की website में वो लोग ने कुछ भी ऐसा confirmation नहीं दिया है last update जो लोग ने दिया था कि जो students है वो next semester के लिए sorry next duration के लिए वो apply कर सकते है वो admissions के लिए apply कर सकते है okay अगर आपको admissions के लिए apply करना है आपको जाना है कि कैसे admissions के लिए apply कर सकते है तो आप प्रीज आपने जो comment में बताईएगा मैं आपको पूरा procedure बताऊंगा ओके फिल्हाल मैं आपको बता देता हूँ यह देखिए गई यह एक university का एक जो last update में आपको दिखा रहा था है आपक यह वही है जिसमें लोग ने clarity कोई भी चीज के लिए नहीं दिया है यह सिर्फ लोग ने new admissions के लिए दिया है कि आप किस तरीक से admissions ले सकते हैं और आप online fees भर सकते हैं आपका admissions जो है confirm हो जाएगा 2020 से लेके 21 के लिए बट अभी भी कुछ भी clarity नहीं है उन students के लिए जो अलड़ी अप्रेयर कर चुके है या फिर जोनों ने register किया था बट उनके exams नहीं हो पाए आपको जो है वह प्रमोट कर देंगे वह लोग बट 100 परसंट कोई update नहीं है मैं आपको कुछ और update दिखा देता हूँ तो एक update यह भी है हमारे पास कि महाराश्टर रुपास 3.9 लाग final year students university students without exams ठीक है अभी इस पर भी एक debate चल रहा है क्योंकि UGC बोल रहे हैं कि वह जो exams है वह September में conduct करने वाले हैं चीक है तो गाइस देखिए उसके बाद में आपको बटा रहा था यह जो है confirm news है कि यह जो courses है इस सबके exams already cancelled हो चुके है non occasional courses के exams cancelled है Delhi University सबसे best बात है Delhi University के decisions बहुत ही confirmed है उन्होंने अपने सारे exams को cancelled कर दिया है Confusion सिर्फ महाराश्त्रा में जाता चल रहा है वहाँ पर UCG का decision है Agricultural students के exams cancelled है NIRS के है उसके भी exams cancelled है इसके अलागा अगर आपको कोई भी जानना है तो आप प्लीज में चामेंट करके पूछिएगा मैं पूरी कोशेश करूँगा कि मैं आपके इस चीज में जरूर हेल्प कर सकूँ और मुझे जो भी चीज 100% या कुछ भी confirm नहीं होगा तो उसका मैं आपको कोई comment में reply नहीं करूँगा विकास मैं आपको यह जो information है थोड़ी crucial हो जाती है थोड़ी critical type हो जाती है सब लोगी अपने exams के update के लिए वेट कर रहे हैं तो मैं आपको कुछ भी fake या wrong information नहीं देना चाहता हूँ तो प्रीज आप comment पे लिखिए आपको जो भी information चाहिए मैं कहीने कहीं से collect करके आपको जरूर बताऊंगा अगर मैं उसके नहीं पता होगा इसके बारे में कुछ आपको आइडिया नहीं होगा या अपडेट नहीं होगा तो मैं आपको sorry लगके भेज़ दूँगा क्योंकि मैं आपको त्विट से बोलता कुछ भी fake या incorrect नहीं बताना चाहता हूँ ठीक है अगर आप अप्यर करना चाहते हैं जान चले कि December के लिए तो आपको करना से बितना होगा आपको यूंवर्सिटी के एससाइड में जाकर distance and open learning में क्लिक करना होगा उसके बाद आपको यह first link के क्लिक करना होगा आपको यह window open होगा अप यहां से क्लिक करके आप मैं new session continue कर सकते हैं और यहां पर अगर आप new है तो register कीजिए वहना आपको पुराना login करके आप चेक कर सकते हैं repeaters के लिए हैं इस सब के लिए हैं अगर आप new हैं अगर आप फ्रेश वीडियो चाहते हैं admissions कैसे करना है तो प्लीज आप मुझे कमेंट में बताईएगा ओके गाई तो वीडियो को मैं इन करते हैं से वितना बताना चाहूंगा कि अगर आप कमेंट से मुझे कुछ भी पूछते हैं तो प्लीज थोड़ा सा पेशेंट रखिएगा क्योंकि कोई कोई information कलेक करने मां टाइम लगता है और जब information आती है कमेंट से सब लोग के एक साथ आ जाती है तो मैं instant reply नहीं कर पाऊंगा बड़ ओविसली मैं पूरा ट्राय करूंगा कि आपको सब को reply करो क्योंकि क्योंकि रॉझे था है